हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel goal to success में। फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चैनल का नाम है गोल टू सक्सेस। इसके अलावा अगर आप असिस्टेंट प्रोफेसर, पीजीटी या फिर नेट या जेआरएफ के लिए एग्ज़ाम देने वाले हैं सोशियोलॉजी से, तो इस चैनल के साथ जुड़कर आप यहाँ से स्टडी कर सकते हैं। प्लेलिस्ट में आपको सारी की सारी सोशियोलॉजी से रिलेटेड जितने भी वीडियोज़ हैं आपको प्लेलिस्ट से मिल जाएंगी। उन सभी वीडियोज़ को देख लीजिए, उनसे आपको काफ़ी मदद मिलेगी, चाहे वो आपका नेट का एग्ज़ाम हो, पीजीटी का हो, असिस्टेंट प्रोफेसर का हो, किसी का भी एग्ज़ाम हो, ठीक है। अगर आप सोशियोलॉजी से दे रहे हैं तो उसके लिए आप ये सारी वीडियोस देख सकते हैं। नेट एंड जेआरएफ की अगर बात करें तो उसमें दो पेपर होते हैं। फर्स्ट पेपर होता है आपका teaching aptitude and second paper होता है वो आपका सब्जेक्ट का होता है, ठीक है। तो फर्स्ट पेपर से रिलेटेड यानी कि टीचिंग एप्टीट्यूड से भी रिलेटेड आपको प्लेलिस्ट में ही वीडियोस मिल जाएंगे, तो उन सभी को आप देख सकते हैं। इसके अलावा जैसा कि आप सभी जानते हैं, डेली जो वीडियोज़ आ रही हैं जो कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा जो GIC के लिए वैकेंसीज आई हुई थी, इनसे रिलेटेड वीडियोज़ डेली आती हैं। टोटल हम लोग फिफ्टी क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं, ठीक है। स्टार्टिंग से थर्टी यानी फर्स्ट से थर्टी क्वेश्चन आपके सब्जेक्ट यानी कि सोशियोलॉजी से रिलेटेड होते हैं। लास्ट जो ट्वेंटी क्वेश्चंस होते हैं वो आपके जीएस से रिलेटेड होते हैं। जो तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, शुद्ध समाजशास्त्र की अवधारणा किसने दी है? दुर्खीम, स्पेंसर, गिडिंग्स या फिर लेस्टर वार्ड। तो यहाँ पर शुद्ध समाजशास्त्र का कॉन्सेप्ट पूछ रहे हैं, तो यहाँ पर राइट आंसर आपका वार्ड हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर। नेक्स्ट है, प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष सहयोग की अवधारणा किसकी है? प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष सहयोग का जो कॉन्सेप्ट है वो किसने दिया है? ऑप्शंस देखिए, मैकेवे एंड पेज, जॉनसन, सीमेल या फिर पार्क। तो यहाँ पर राइट आंसर सेकंड का मैकेवे एंड पेज हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने यांत्रिक एकता और सावयवी एकता में भेद किया? यानी कि यांत्रिक एकता और सावयवी एकता में अंतर किसने दिया है, या फिर एग्जाम में ये भी पूछते हैं यांत्रिक एकता और सावयवी जो एकता है उसकी अवधारणा किसकी है, ठीक है। ऑप्शंस देखिए, अगस्त कॉम्ट, दुर्खीम, स्पेंसर या फिर जी सिमेल यानी जॉर्ज सिमेल। तो यहाँ पर ये दुर्खीम का कॉन्सेप्ट है, थर्ड का राइट आंसर ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने अपने सामाजिक परिवर्तन के सिद्धांत में शेर और लोमड़ी पदों का प्रयोग किया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, सोशल चेंज से रिलेटेड आपके एग्जाम में क्वेश्चंस काफ़ी पूछे जाते हैं। आपको प्लेलिस्ट में कुछ वीडियोस मिलेंगे जैसे कि जिसमें सोशल चेंज का जो पेरेटो का सिद्धांत था, उन्होंने कॉन्सेप्ट दिया हुआ था, अभिजात परिभ्रमण का सिद्धांत। मार्क्स की बात करें तो मार्क्स का वर्ग संघर्ष का सिद्धांत है सोशल चेंज से रिलेटेड। सोरोकिन ने जो तीन संस्कृतियों में सामाजिक परिवर्तन की बात की थी वो, ठीक है, स्पेंगलर, टॉयनबी, ठीक है, ये कुछ इंपॉर्टेंट है। जैसे कि अगर हम सोशल चेंज की बात करें तो ये कुछ इंपॉर्टेंट है। आप को प्लेलिस्ट में वीडियोस मिल जाएंगी, इन सभी के वीडियोस अलग-अलग बने हुए हैं, इन्हें ज़रूर देख लीजिएगा, आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एंड फ्रेंड्स, आप लोग कम्युनिटी डेली चेक करते रहा करिए, वहाँ क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। प्लस जो इंपॉर्टेंट वीडियोस होती हैं आप लोगों के लिए, उनका लिंक भी वहाँ पर शेयर कर दिया जाता है, तो आप वहाँ से भी देख सकते हैं। अगर आपको प्लेलिस्ट में वीडियोस को देखने में प्रॉब्लम हो रही हो ढूँढने में, तो आप कम्युनिटी में आपके लिए जो इम्पोर्टेंट है उनको शेयर कर दिया जाता है लिंक, आप वहाँ से देख सकते हैं। यहाँ पर सामाजिक परिवर्तन के सिद्धांत में शेर और लोमड़ी पदों का प्रयोग किया है किसने? ऑप्शन देखिए, Pareto, P A Sorokin, T Veblen या फिर कार्ल मार्क्स। तो यहाँ पर पेरेटो होगा राइट आंसर, फोर्थ का ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने भूमिका कुलक में संघर्ष के संरचनात्मक कारकों का प्रतिपादन किया है? ठीक है, रोल सेट में बात हो रही है। रोल सेट किसका कॉन्सेप्ट था? मर्टन का था। ठीक है, एंड कुछ वीडियोस आपको मिलेंगे केवल कॉन्सेप्ट्स के, उसमें केवल कॉन्सेप्ट दिए हुए हैं, किसके हैं ये बताया गया है। ठीक है, तो उसको भी ज़रूर देखिएगा। प्लस आपका जैसे कि रोल सेट हो गया, मल्टीपल रोल हो गया, ठीक है, भर्ती की भूमिका क्या है, संपूर्ण संस्था क्या होती है, बहुल भूमिका क्या है, प्रस्तुति क्रम क्या है, प्रस्तुति अनुक्रम, ये सब है। कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं जो आपके एग्जाम में काफ़ी पूछे जाते हैं। फ्रेंड्स, डायरेक्ट भी पूछ लेते हैं ये कॉन्सेप्ट किसका है आपको बताना होगा, या फिर स्टेटमेंट दे देते हैं फिर पूछते हैं इसमें से क्या होगा, तो आपको पता होना चाहिए। ठीक है, सोशल आपको वहाँ पर जो प्लेलिस्ट है वहाँ पर वीडियोस मिलेंगे स्टेटस एंड अ रोल से रिलेटेड। ठीक है, उनको ज़रूर देख लीजिएगा, काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन किया गया। प्लस इनसे रिलेटेड यानी स्टेटस एंड अ रोल से रिलेटेड जितने भी टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं एंड एग्जाम में पूछे जाते हैं, इनसे रिलेटेड आपको वीडियोस अलग मिल जाएँगे। ठीक है, तो उन सभी वीडियोस को आप देख लीजिएगा। कम्युनिटी पर भी इनसे रिलेटेड जो, जो वीडियोस हैं इनसे रिलेटेड उनके लिंक्स शेयर किए गए हैं, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। तो यहाँ पर रोल सेट की बात हो रही है, तो जिसमें भूमिका कुलक में संघर्ष के संरचनात्मक कारकों की बात की गई है, किसने की है? मर्टन ने की है। राइट आंसर फिफ्थ का ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने निर्धनता की संस्कृति की अवधारणा को प्रस्तुत किया? निर्धनता की संस्कृति इंपॉर्टेंट है, नेट के एग्जाम में काफ़ी बार क्वेश्चन आया है। ये आपका हो जाएगा ऑस्कर लेविस का, सिक्स का राइट आंसर ऑप्शन सी है। नेक्स्ट है, जब संस्कृति के लक्षण या समग्रता एक समाज से दूसरे समाज में फैलते हैं तो इसे कहा जाता है प्रसंस्कृतिकरण, प्रसारण, संस्कृ-, सांस्कृतिक विनिमय या सांस्कृतिक आक्रमण। तो यहाँ पर प्रसारण होगा, सेवन्थ का राइट आंसर ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट है, समाजशास्त्र का जन्म से पूर्व नाम था। आप सभी जानते हैं समाजशास्त्र का, समाजशास्त्र से पहले ये किस नाम से जाना जाता था? सोशल फिजिक्स यानी सामाजिक भौतिकी। और समाजशास्त्र के जनक कौन है? अगस्त कॉम्ट, आप सभी जानते हैं। यहाँ पर राइट आंसर एट्थ का ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट है, यहाँ पर मैचिंग वाला है, तो श्वेत वसन अपराध की बात कर ले तो ये था सदरलैंड का, ए का थ्री, तो यहाँ पर एक ही है, फर्स्ट है, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। द्वंद्वात्मक भौतिकवाद की बात करें तो कार्ल मार्क्स हो जाएगा। श्रम विभाजन आपका हो जाएगा दुर्खीम, और विज्ञानों के संस्करण की बात करें तो आपका अगस्त कॉम्ट हो जाएगा। यहाँ पर राइट आंसर नाइन्थ क्वेश्चन का ऑप्शन ए होगा।
नेक्स्ट है, संघर्ष का प्रकारात्मक सिद्धांत प्रतिपादित किया गया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, संघर्ष का प्रकारात्मक जो सिद्धांत है वो किसने दिया था? कोजर ने। राइट आंसर ऑप्शन ए है। नेक्स्ट है, निम्न में से लुकिंग ग्लास सेल्फ यानी आत्मदर्पण का जो सिद्धांत है वो किसने प्रतिपादित किया? मीड ने, फ्रायड ने, कूले ने या फिर ब्लूमन ने। तो यहाँ पर कूले का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, इलेवन का राइट आंसर कूले हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सामाजिक नियंत्रण की एजेंसी नहीं है? न्यायपालिका, अर्थव्यवस्था, धर्म या फिर आदर्श नियम। तो यहाँ पर सामाजिक नियंत्रण की एजेंसी नहीं है पूछा गया है, तो अर्थव्यवस्था होगा। ट्वेल्थ का right answer option B. Next है, समाज के उद्विकास का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? समाज का जो उद्विकास का सिद्धांत है वो किसने दिया हुआ था? स्पेंसर ने। यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट है, एम एन श्रीनिवास की उस पुस्तक की पहचान करें जिसमें संस्कृतिकरण का सिद्धांत पहली बार प्रतिपादित किया गया। यहाँ पर एम एन श्रीनिवास से रिलेटेड बुक बुक्स हैं, ठीक है। अब उसमें बताना है कि संस्कृतिकरण की जो अवधारणा दी थी उसमें उन्होंने पहली बार किस बुक में बात की है, ठीक है। तो religion and society among the Coorgs of South India यानी कि ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। फ्रेंड्स, इस पे इनका जो श्रीनिवास का है, इनका जैसा कि संस्कृतिकरण की अवधारणा हो गई, प्रभुत्व प्रभु जाति या प्रभुत्व जाति है ना कॉन्सेप्ट, पश्चिमीकरण की जो अवधारणा है वो क्या है, इनसे रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चंस होते हैं एग्जाम में पूछने देखने को आपको मिलेंगे। तो इनसे भी रिलेटेड आपको श्रीनिवास की वीडियोस मिल जाएंगे प्लेलिस्ट में, उन्हें भी ज़रूर देख लीजिएगा। यहाँ पर फोर्टीन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट है, अगस्त कॉम्ट ने विज्ञानों का संयोजन श्रेणीबद्ध रूप में किया है, इनमें से कौन सा एक सही है? ठीक है, तो यहाँ पर आपका गणित शास्त्र, ठीक है, नक्षत्र विज्ञान, भौतिक शास्त्र, रसायन शास्त्र, जीव विज्ञान और समाजशास्त्र हो जाएगा, यानी कि फिफ्टीन का राइट आंसर ऑप्शन ए है। नेक्स्ट है, लघु समुदाय यानी कि लिटिल कम्युनिटी की जो अवधारणा है, कॉन्सेप्ट है, वो किसके, किसने दिया था? ऑस्कर लेविस का है, रॉबर्ट रेडफील्ड का है, ए आर देसाई का है, फिर मर्टन का है। तो यहाँ पर आपका लिटिल कम्युनिटी रॉबर्ट रेडफील्ड का है, ऑप्शन राइट आंसर आपकी बात करें सिक्सटीन क्वेश्चन की तो बी है। नेक्स्ट है, मुस्लिम विवाह होता है जन्म जन्मांतर का बंधन, एक विवाह का आदर्श, धार्मिक संस्कार या फिर एक सामाजिक समझौता। तो यहाँ पर मुस्लिम विवाह क्या होता है? एक सामाजिक समझौता है। राइट आंसर सेवनटीन का ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट है, हर्बर्ट स्पेंसर ने किससे प्रेरित होकर सामाजिक यानी कि सामाजिक सावयवी सिद्धांत को प्रतिपादित किया था? ठीक है, सामाजिक सावयवी सिद्धांत को दिया था स्पेंसर ने किससे प्रेरित होकर? कार्ल मार्क्स से, वेबर से, डार्विन से या फिर अरस्तु से। तो यहाँ पर Darwin right answer option C है। नेक्स्ट है, क्रोबन ने समाजशास्त्र तथा मानव शास्त्र को क्या कहा है? अवैध, सौतेली, जुड़वा या फिर चचेरी। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर है वो जुड़वा है। क्रोबन ने समाजशास्त्र और मानवशास्त्र को जुड़वा बहने कहा था। राइट आंसर ऑप्शन सी है। नेक्स्ट है, किसके अनुसार जीवधारी प्राणी की तरह समाज का विकास सरल से जटिल रूपों में होता चलता है? या, यानी कि जीवधारी प्राणी की तरह समाज का विकास सरलता से जटिलता की ओर होता चलता है या सरलता से जटिलता के रूप में होता है। मॉर्गन ने, स्पेंसर ने, क्रोबन ने या फिर डार्विन ने, किसने कहा है? तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन बी होगा स्पेंसर। नेक्स्ट है, इनमें से कौन एक प्रतियोगिता है? ठीक है, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। मोहन बागान एवं मोहम्मदन स्पोर्टिंग क्लब के बीच में फुटबॉल मैच, ठीक है, ये एक प्रतियोगिता है। नेक्स्ट है संपूर्ण संस्था की अवधारणा, ठीक है, तो यहाँ पर आपको पहले भी बताया गया है, अगर आप चैनल से पहले से जुड़े हुए आपने पहले के वीडियोस देखे हैं तो आपको आंसर पता होगा। यहाँ पर संपूर्ण संस्था की अवधारणा क्या पूछा जा रहा है, किसने दिया है? मर्टन है, गॉफमैन है या फिर दुर्खीम वेबर, तो गॉफमैन होगा, राइट आंसर ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट है अगस्त कॉम्ट की, है ना, अगस्त कॉम्ट की तीन अवस्थाओं के सिद्धांत का जो परिवर्तन है उसको कौन सा प्रतिमान बताया गया है? ठीक है, समरेखीय, बहुरेखीय, चक्रवाल या फिर आवृत्ति। तो समरेखीय है, ठीक है, उन्होंने अगस्त कॉम्ट ने जो सामाजिक परिवर्तन में जो तीन अवस्थाओं की बात की थी उसका क्या बताया था, वो जो परिवर्तन की बात है वो कैसा है, समरेखीय है। यहाँ पर 23 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है, क्या हो जाएगा आपको, ऑप्शन ए हो जाएगा समरेखीय। ने, नेक्स्ट है वर्स्टेहन का जो कॉन्सेप्ट अवधारणा है वो किसने दी है, वेबर ने दी है। व्याख्यात्मक अवधारणा ऐसे भी पूछ लेते हैं, right answer option C. Next है वेबर के अनुसार, मैक्स वेबर के अनुसार तीनों प्रकार की सत्ताओं में निम्नलिखित है केवल एक को छोड़कर वह कौन है? ठीक है, इनमें से मतलब कि चार ऑप्शंस दिए गए हैं, इनमें से वेबर ने तीन प्रकार की सत्ता की बात की है, एक कौन है जिसकी बात नहीं की है, तार्किक यानी वैधानिक, करिश्माई सत्ता, धार्मिक सत्ता सत्ता या फिर परंपरागत सत्ता। तो एक है ऐसा बताना है किसकी नहीं की थी, तो धार्मिक सत्ता की नहीं की थी, बाकी की तीनों ने इन्होंने की थी, तार्किक वैधानिक की बात की थी, करिश्माई सत्ता की बात की थी, परंपरागत की बात की थी, धार्मिक की बात नहीं की थी। ट्वेंटी फाइव का right answer option C. Next है कार्ल मार्क्स ने सामाजिक परिवर्तन का कौन सा सिद्धांत प्रतिपादित किया है, यानी कि मार्क्स का जो सामाजिक परिवर्तन का सिद्धांत है वो क्या कहलाता है, प्रगतिवादी, वर्ग संघर्ष, उद्विकासवादी या फिर प्रकारवादी। तो जो सोशल चेंज की बात की है वो क्या है, क्लास कॉन्फ्लिक्ट में की थी। राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट है अभिजात वर्ग के परिभ्रमण का सिद्धांत किसने दिया है, अभिजात वर्ग के परिभ्रमण ये अभी आपको बताया गया है किसका है, पेरेटो का है, Vilfredo Pareto. Right answer twenty seven का ऑप्शन सी है। नेक्स्ट है the social construction of reality के लेखकों का नाम बताएं, यानी कि ये बुक है किसने लिखी है, इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। अब प्लेलिस्ट में वीडियोस मिलेंगी बुक से रिलेटेड, ठीक है, सोशियोलॉजी से इंपॉर्टेंट जितनी बुक्स हैं इनसे रिलेटेड वीडियोस मिलेंगी, आपको उन वीडियोस को देखना है, जितने भी आपको बुक्स बताई गई हैं उनको आप याद कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर the social construction of reality की बात करें तो ये बर्जर एंड लकमैन लकमैन की बुक है, राइट आंसर ऑप्शन ए है। नेक्स्ट है, किसके द्वारा समाज सामाजिक संबंधों का जाल है, यानी कि समाज को सामाजिक संबंधों का जाल कहा है किसने? पार्सन्स ने, दुर्खीम ने, मैकेवेन पेज ने या फिर मर्टन ने। तो यहाँ पर right answer McEwen Page option C होगा। नेक्स्ट है, औपचारिक सामाजिक नियंत्रण के अंतर्गत कौन सा साधन नहीं आता है? कानून, कारावास, धर्म या फिर राज। तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन सी होगा, धर्म। नेक्स्ट अब हम लोग जो क्वेश्चन देखेंगे वो आपके जीएस से रिलेटेड है, ठीक है। तो थर्टी वन क्वेश्चन देख लेते हैं। अधूरे प्रज्वलन के कारण मोटर, कार एंड सिगरेट से निकलने वाली जो रंगहीन गैस है वो क्या है? Carbon dioxide, nitrous oxide, carbon monoxide या फिर मीथेन। तो यहाँ पर थर्टी वन का राइट आंसर अगर हम बात कर ले तो ये कार्बन मोनोऑक्साइड हो गई, ठीक है, right answer option C. Next है, निम्नलिखित में से कौन सी एक वायु प्रदूषण गैस है और जीवाश्म ईंधन के ज्वलन के स्वरूप यह उत्पन्न होती है, ठीक है, यानी जीवाश्म ईंधन के जलने से यह उत्पन्न होती है और वायु प्रदूषण की एक गैस है। कौन है? ऑप्शन देख लीजिए, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन या फिर सल्फर डाइऑक्साइड। तो यहाँ पर थर्टी टू का right answer sulphur dioxide option D हो जाएगा। नेक्स्ट है, सिगरेट लाइटर में निम्नलिखित में से कौन सी गैस you use होती है, प्रयुक्त होती है? ब्यूटेन, मीथेन, प्रोपेन या फिर रेडॉन। तो यहाँ पर थर्टी थ्री का राइट आंसर ब्यूटेन हो जाएगा, ठीक है, थर्टी थ्री का यहाँ पर right answer option A butane है। ये एक तरीके से ज्वलनशील हाइड्रोकार्बन है, ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर है। नेक्स्ट है, भोपाल गैस त्रासदी निम्नलिखित में से किसके रिसाव के कारण हुई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको पता भी होगा। ऑप्शंस देख लीजिए, methyl isocyanate, carbon monoxide, nitric oxide या फिर सल्फर डाइऑक्साइड। तो यहाँ पर भोपाल गैस त्रासदी जो हुई थी उसमें जो जिस गैस का रिसाव हुआ था वो मिथाइल आइसोसाइनेट है। थर्टी फोर का राइट आंसर ऑप्शन ए है। नेक्स्ट है, हरे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए कैल्शियम कार्बाइड का प्रयोग किया जाता है क्योंकि यह उत्पन्न करता है मे, मेथिलीन को, ऑक्सीन को, एसिटिलीन को या फिर फ्लोरी फ्लोरिजन को। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पर acetylene right answer option C होगा, इसे ध्यान से देखिएगा। नेक्स्ट है, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है ना, सबसे बड़ी ग्लैंड के बारे में बात कर रहे हैं, कौन सी होती है? मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? यकृत, अग्नाशय, अवटु ग्रंथि या फिर अमाशय। तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, यकृत हो जाएगा, यानी कि लीवर हो जाएगा। अगर पूछते हैं सबसे बड़ी मानव शरीर की सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि की, तो यहाँ पर आपका क्या होगा, फिर वो अवटु ग्रंथि हो जाएगा, यानी कि थायराइड ग्लैंड हो जाएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर पूछा है मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि, ग्रंथि केवल पूछ रहे हैं तो यकृत है।
अगर पूछेंगे सबसे बड़ी अंतरा अंतःस्रावी ग्लैंड, ठीक है, अंतःस्रावी ग्रंथि की बात करेंगे तब अवटु ग्लैंड हो जाएगा, यानी अवटु ग्रंथि हो जाएगा, जिसे थायराइड ग्लैंड भी कहते हैं, ठीक। अगर हम यहाँ पर यकृत यानी लीवर की बात करें, ठीक है, इसकी लंबाई और चौड़ाई की बात करें तो ये कितनी होती है, फिफ्टीन से ट्वेंटी टू सेंटीमीटर तक होती है, ठीक है। फिफ्टीन से ट्वेंटी टू सेंटीमीटर इसकी लंबाई चौड़ाई होती है लीवर की। और इसकी अगर वेट की बात करें तो ये इसका जो वेट होता है वन पॉइंट फाइव के जी होता है, ठीक है, लीवर का, ठीक है। तो इसे ध्यान दीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर थर्टी सिक्स का राइट आंसर ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसका निर्माण हमारे शरीर में नहीं होता है? ध्यान से देखिए, किसका निर्माण हमारे शरीर में नहीं होता है? विटामिन ए, प्रोटीन, एंजाइम या फिर हार्मोन। तो विटामिन ए है राइट आंसर थर्टी सेवन का ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, भारत के महान्यायवादी को किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? जो महान्यायवादी है भारत का, उसको किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? संसद द्वारा, राष्ट्रपति द्वारा, मुख्य न्यायाधीश द्वारा या फिर लोकसभा अध्यक्ष द्वारा। तो यहाँ पर आपका जो थर्टी एट है उसका राइट आंसर राष्ट्रपति हो जाएगा। किस आर्टिकल में महान्यायवादी की बात की गई है? तो आर्टिकल आपका सेवेंटी सिक्स है, ठीक है, अनुच्छेद सेवेंटी सिक्स के तहत भारत के महान्यायवादी की बात की गई है। और ये क्या होता है? यह देश का सर्वोच्च विधिक अधिकारी होता है। ध्यान दीजिएगा, यह यानी कि जो महान्यायवादी है वो देश का सर्वोच्च विधि या विधिक अधिकारी होता है। यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन बी, राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्ति होती है। किस आर्टिकल में बात की गई है? सेवेंटी सिक्स में। थर्टी एट का right answer option B. Next है, उत्तर प्रदेश के बाद लोकसभा में सर्वाधिक स्थानों का आवंटन यानी सीटों का आवंटन है वो किया गया है, या किसका आता है? यूपी के बाद किसका सबसे ज़्यादा लोकसभा में सीटों की बात होती है जिसका आवंटन किया जाता है, किस स्टेट में है सबसे ज़्यादा, यूपी के बाद पूछा गया है। तो यहाँ पर थर्टी नाइन का आप देखिए क्या है, यहाँ पर आपका महाराष्ट्र होगा। यूपी में अगर हम बात कर ले, यूपी की कितनी है सीट? अस्सी है, ठीक है, लोकसभा में यूपी की है अस्सी। अगर महाराष्ट्र की बात कर लेते हैं तो महाराष्ट्र की यहाँ पर फोर्टी एट है। कितनी है? महाराष्ट्र की फोर्टी एट है। वेस्ट बंगाल की बात करें, पश्चिम बंगाल की, तो फोर्टी टू है। और अगर हम बिहार की बात कर ले तो ये फोर्टी है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। सबसे ज़्यादा यूपी है, यूपी के बाद है महाराष्ट्र, फिर है वेस्ट बंगाल फोर्टी टू, एंड बिहार की बात करें तो ये फोर्टी है। थर्टी नाइन का यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन सी है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता करेगा, ठीक है, या करता है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, राज्यसभा का सभापति, लोकसभा का अध्यक्ष, संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो ये लोकसभा का अध्यक्ष करता है। यहाँ पर फोर्टी का राइट आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। आर्टिकल की बात कर ले तो किस आर्टिकल में ये है? एक सौ अट्ठारह, ठीक है, अनुच्छेद एक सौ अट्ठारह में बात की गई है और डी एक सौ अट्ठारह डी में है, लोकसभा अध्यक्ष करता है।
यहाँ पर फोर्टी का राइट आंसर ऑप्शन डी है, ठीक है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के अंतर्गत कितने प्रकार के आपातकाल की बात की गई है? इंपॉर्टेंट है, आप सभी जानते होंगे। भारतीय संविधान में आपातकाल की बात तीन तरह के आपातकाल की बात की गई है। राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगर हम बात करें आर्टिकल 352 की, ठीक है, 352 की, तो इसे ध्यान से सुनिए, राष्ट्रपति आपातकाल कहलाता है। Three fifty six two three fifty six, ठीक है, 356 की बात कर लें तो ये आपका कहलाएगा राज्यों में संवैधानिक तंत्र की विफलता पर, ठीक है, राज्यों में संवैधानिक तंत्र की विफलता पर राष्ट्रपति शासन लगता है। और 360 अगर बात करें तो ये वित्तीय आपातकाल है, ठीक है, ऐसे भी पूछ सकते हैं वित्तीय आपातकाल किस अनुच्छेद में है, तो 360 हो जाएगा, ठीक है। और अगर आर्टिकल 356 की बात पूछते हैं तो तीन सौ छप तीन सौ छप्पन में क्या है, ये राज्यों में संवैधानिक तंत्र की विफलता पर लगाया जाता है। और तीन सौ बावन ये राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल है। तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट है, केंद्र व राज्यों के मध्य वित्त बंटवारा किसकी सिफारिश पर होता है? केंद्र और राज्यों के बीच में जो वित्त बंटवारा है वो किसकी सिफारिश पर होता है? वित्त मंत्रालय, वित्त आयोग, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया या फिर नाबार्ड। तो यहाँ पर वित्त आयोग हो, होगा राइट आंसर ऑप्शन बी होगा। 42 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। आर्टिकल की बात करें तो वित्त आयोग का आर्टिकल, इससे संबंधित आर्टिकल क्या है? 280, ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर 42 का राइट आंसर ऑप्शन बी है। नेक्स्ट है, केंद्रीय उपोष्ण बागवानी संस्थान कहाँ है? तो यह लखनऊ में है। 43 का right answer option A. Next है, ट्रांसजेंडर समुदाय के लिए देश का पहला विश्वविद्यालय खोला जाएगा कहाँ? कुशीनगर में, दिल्ली, गुजरात या फिर राजस्थान। तो 44 का राइट आंसर कुशीनगर है, ऑप्शन ए है, इंपॉर्टेंट है। ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के लिए भारत का पहला विश्वविद्यालय, भारत का पहली विश्वविद्यालय, पहली यूनिवर्सिटी है जो कि ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के लिए है, वो कहाँ खुलेगी? कुशीनगर में, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर है। नेक्स्ट है, नवीन ओखला औद्योगिक विकास प्राधिकरण कहाँ है? ये आपका नोएडा गौतम बुद्ध नगर में है, ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सही नहीं है? गदर पार्टी, लाला हृदयलाल, फ्रंटियर गांधी जिसे सीमांत गांधी भी बोलते हैं, खान अब्दुल गफ्फार खान। सी है Indian National Army Bhagat Singh, Bharat के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो यहाँ पर सही नहीं है पूछा गया है, तो Indian National Army Bhagat Singh नहीं होगा, यहाँ पर सुभाष चंद्र बोस जी होंगे, ठीक है, कौन होंगे? Subhash Chandra Bose. Right answer option C होगा। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सही आ, सुमेलित नहीं है, ठीक है, सही सुमेलित नहीं है, नहीं कर लीजिएगा, ठीक है, सही सुमेलित नहीं है। तो यहाँ पर आप देखिए ऑप्शंस, फिरोज शाह मेहता की मृत्यु 5 नवंबर 1915 में, जलियांवाला बाग हत्याकांड 13 अप्रैल 1919 में, साइमन आयोग की नियुक्ति 8 नवंबर 1927 में, महात्मा गांधी की जो डांडी यात्रा है वह 12 मार्च 1935 में। ठीक है, तो यहाँ पर बताना है सही नहीं है, ठीक है, नहीं कर लीजिएगा, सही सही नहीं बताना है। तो यहाँ पर 47 का राइट आंसर ऑप्शन डी होगा। ये कब हुआ था? थर्टी नाइनटीन थर्टी में हुआ था, ठीक है, नाइनटीन थर्टी में हुआ था डांडी जो यात्रा थी महात्मा गांधी की 12 मार्च 1930 में। राइट आंसर ऑप्शन डी है। अब बताना है लिंगराज मंदिर कहाँ है? महाराष्ट्र में, तमिलनाडु में, भुवनेश्वर में या फिर जयपुर में? तो लिंगराज मंदिर कहाँ है? भुवनेश्वर में। राइट आंसर ऑप्शन सी है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज को सर्वप्रथम स्वीकार किया। ऑप्शंस देखिए, 22 जुलाई 1947, 24 जून उन्नीस सौ उनचास, 12 जनवरी 1950 या फिर 22 जुलाई 1948 में। ठीक है, तो कब राष्ट्रीय ध्वज को सबसे पहले स्वीकार किया गया? फोर्टी नाइन्थ का यहाँ पर राइट आंसर 22 जुलाई 1947 है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा, 22 जुलाई 1947 को। 49 का right answer option A. Next है, इनमें से सही नहीं है। साइमन कमीशन 1927, भारत छोड़ो आंदोलन 1942, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का गठन 1885 एंड मिंटो मार्ले सुधार 1905। तो यहाँ पर सही नहीं बताना है, राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। मॉर्ले मिंटो सुधार की बात करें तो ये 1909 है, ठीक है, यहाँ पर 1909 होगा, राइट आंसर ऑप्शन डी। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा। Thank you.